हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? तो आइए आज के टॉपिक में हम लोग बात करने वाले हैं पंचायती राज के बारे में बात करेंगे। जब हम बात करते हैं पंचायती राज के बारे में तो भारत में यदि देखा जाए पंचायती राज के बारे में तो इसका जो विकास होता है वह 1882 के टाइम में होता है। 1882 में इसको पहली बार स्थापित किया गया था। इसे स्थापित करने का श्रेय लॉर्ड रिपन को जाता है। लॉर्ड रिपन ने जब इसे स्टैब्लिश किया था तो शुरुआती टाइम में इस प्रकार के लोकल गवर्नमेंट को उसने एक नाम दिया था। लोकल गवर्नमेंट को हिंदी में इसने कहा था मुकामी बोर्ड कहा था। मुकामी बोर्ड के नाम से उसे स्टैब्लिश किया गया था। जब मुकामी बोर्ड के नाम से इसे स्टैब्लिश किया गया तो मुकामी बोर्ड के बाद इसे स्टैब्लिश करने के बाद भारत के अंदर कांग्रेस ने, कांग्रेस पार्टी ने इसे 1919 के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से विस्तार दिया और फिर उसके बाद उसने 1935 के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से भारत के कई सारे राज्यों में इसे फैलाने का काम चालू किया गया था। लेकिन यदि हम इसके बारे में थोड़ा सा और भी पीछे की ओर जाएं, मतलब कि यदि हम इसके इतिहास की बात करें तो इसे एटीन सेंचुरी में, 18वीं शताब्दी के टाइम में हमारे यहाँ पर मुगलों के द्वारा इसे इस्टेब्लिश किया गया था और मुगलों ने इसे शुरुआती टाइम में सभा का नाम दिया था, सभा। और यही सभा बाद में जाकर के पंचायत का रूप धारण कर लेती है और पंचायतों में ही विभिन्न प्रकार के न्याय के और निर्णय के काम किए गए थे। तो आइए चालू करते हैं इसी टॉपिक के साथ आज के टॉपिक पंचायती राज के बारे में। क्लास यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आपको इस प्रकार की वीडियो लगातार मिलती रहे और ज़रूरतमंद लोगों तक इस वीडियो को फैलाते रहें। कह रहे हैं कि आज का दिन बड़ा खास है, सभी लोग जल्दी जल्दी ग्राम सभा के लिए जा रहे हैं। क्या आपको पता है क्यों जा रहे होते हैं वो लोग? सिंपल सी बात है कि वो लोग यदि ऐसी जगह पे जा रहे हैं तो इनका सिंपल सा मतलब होगा कि कहीं ना कहीं हमारे समाज के अंदर न्याय का प्रथा बराबर बढ़ावा दिया जा रहा है या फैलाया जा रहा है या फिर किसी को न्याय दिया जा रहा है, तभी वहाँ पर लोग इकट्ठा हो रहे हैं। क्योंकि पंचायत के चुनाव के बाद आज पहली बार ग्राम सभा की बैठक हो रही है। मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो लोग इकट्ठा होने के लिए जा रहे हैं वह ग्राम सभा की बैठक में इकट्ठा होने के लिए जा रहे हैं। अब ये ग्राम सभा की बैठक का मतलब क्या होता है? ग्राम सभा की बैठक का मतलब होता है कि गांव के सभी वह लोगों का बैठक जिसमें गांव के गांव के मुद्दों के ऊपर, गांव के मुद्दों के ऊपर बहस होती है, चर्चा होती है, उसमें ये लोग जा रहे हैं। कहता है कि हरदास गांव के लोग ये जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं कि नई पंचायत ने उनके लिए क्या-क्या योजना बनाई है। कहता है ग्राम सभा, आइए बात करते हैं ग्राम सभा के बारे में। कह रहा है ग्राम सभा की बैठक की शुरुआत सरपंच और पंच ने सड़क की मरम्मत पर होने वाले खर्च का ब्यौरा खर्च का ब्यौरा दिया। आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कि ग्राम सभा ने यहाँ पे क्या किया है। तो ग्राम सभा ने यहाँ पर बात की है कि सड़क के मरम्मत पर होने वाले खर्च के बारे में बात कर रही है। और यहाँ पे जो बात करती है वो कौन कौन, तो सरपंच करती है और पंच ने मिल करके इस प्रकार का ब्यौरा दिया था। यहाँ पर कुछ वर्ड दिए गए हैं, थोड़ा समझ लेते हैं। कह रहा है कि एक ग्राम पंचायत कई वार्ड में बटी हुई होती है और प्रत्येक वार्ड अपना एक प्रतिनिधि चुनता है, जो वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है। इसको समझने के लिए आप समझिए कि हमारे पास ये गांव है, इस गांव में कई सारे छोटे-छोटे हिस्से बांट दिए जाते हैं। इन सभी छोटे-छोटे हिस्सों में हर एक हिस्से के अंदर क्या होता है, तो हर एक हिस्से के अंदर वार्ड होता है। और इसी वार्ड को क्या कहते हैं, इसी वार्ड के हेड को पंच कहते हैं। अब ये कह रहा है कि इसके साथ साथ देखा जाए तो पंचायत क्षेत्र के लोग मिल करके सरपंच को चुनते हैं, जो पंचायत का मुखिया होता है। तो इन सभी के द्वारा, इन सभी के द्वारा मतलब पंच के द्वारा ही सरपंच को चुना जाता है, सरपंच को चुना जाता है। और यही सरपंच जो होता है वो गांव का मुखिया माना जाता है या फिर यही मुखिया होता है। कहता है कि वार्ड पंच और सरपंच मिलकर के ग्राम पंचायत का गठन पाँच साल के लिए करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्या रहा है, क्या ग्राम पंचायत की बात कर रहा है। तो हमारे पास जो ग्राम पंचायत होती है ये पहली बात तो पाँच साल के लिए आती है और दूसरी बात जो होता है इसका गठन, इसका जो गठन होता है वह पंच के माध्यम से होता है और सरपंच के माध्यम से इनका गठन होता है। यहाँ पे कह रहा है क्या, कह रहा है ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है जो ग्राम सभा का भी सचिव होता है। अब यहाँ पे कह रहा है क्या, ग्राम पंचायत का नाम ले रहा है और ग्राम सभा का नाम ले रहा है। तो ग्राम सभा और ग्राम पंचायत का जो हेड होता है उसी को हम कहते हैं सचिव कहते हैं। कहता है कि सचिव का चुनाव नहीं होता, उसकी सरकार के द्वारा नियुक्ति होती है। सचिव का काम है ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की बैठक को बुलाना और जो भी चर्चा हुआ है उसके ऊपर निर्णय का रिकॉर्ड रखना। मतलब कह रहा है कि यहाँ पर जो सचिव होता है, सचिव का मुख्य काम होता है देखभाल करना, उसका काम होता है देखभाल का काम करना होता है। आइए देखते हैं कि आगे सड़क के ऊपर क्या चर्चा चल रही है। कह रहा है कि ये सड़क गांव को मुख्य सड़क से जोड़ती है। इसके बाद पानी की कमी पर चर्चा होने लगी। तो हमने यहाँ पे देखा कि पहले तो जो बहस हो रही थी वो बहस सड़क पर हो रही थी और फिर जो बहस होने लगी वो पानी पर होने लगी।
गांव में रहने वाली तीजिया ने बोलना शुरू किया, हरदास गांव में पानी की कमी की समस्या बहुत बढ़ गई है। हैंडपंप का पानी जमीन में बहुत नीचे चला गया है। मुश्किल से हैंडपंप में थोड़ा पानी आता है। औरतों को तीन किलोमीटर दूर सूरू नदी, यहाँ पे नाम दिया गया है एक नदी का नाम, तो कह रहा है उसका नाम क्या है, सूरू नदी से पानी लाने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता है उनको। एक सदस्य ने सुझाव दिया, सूरू नदी का पानी पाइप से लाकर गांव में एक बड़ी सी टंकी में भर लेते हैं, उससे पानी की आपूर्ति पूरी हो जाएगी। लेकिन दूसरों को लगा कि ये बहुत महंगा पड़ सकता है, क्योंकि पानी को लाने के लिए पाइप चाहिए, आप पाइप से पानी लाएंगे तो हैंडपम्प भी चाहिए, मोटर चाहिए, इसके लिए आपको काफ़ी बड़े स्तर पर टंकी बनानी पड़ेगी, तो उसके लिए ज़्यादा खर्चा होगा। उन्होंने यहाँ पर इस बात को सामने रखा। उन्होंने जब इस बात को कहा तो इस साल के लिए हैंडपम्प और गहरे कर लेते हैं और कुओं को साफ कर लेते हैं। मतलब कहा गया कि पानी की पूर्ति के लिए हम यहाँ पर हैंडपम्प को, हम यहाँ पर हैंडपम्प को और यहाँ पर कुओं की सफाई का काम किया गया। यहाँ पर तीजिया ने कहा कि इतने से तो काम नहीं चलेगा, हमें कुछ पक्की व्यवस्था करनी पड़ेगी, क्योंकि हर साल पानी का स्तर नीचे गिरता जा रहा है। जितना पानी ज़मीन से रिस कर के जाता है हम उससे ज़्यादा उपयोग कर लेते हैं। वास्तव में सही है, क्योंकि आज के टाइम में देखा जाए तो हम पानी का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा करते हैं, लेकिन उसका रिचार्ज होता ही नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमारा जो ग्राउंड वाटर है वो तेज़ी के साथ ख़त्म हो रहा है। कहता है कि ग्राम सभा के एक दूसरे सदस्य ने अनवर, अब यहाँ पे एक नया नाम आया है अनवर, अनवर ने तब सबको बताया कि उसने महाराष्ट्र के एक गांव में पानी संरक्षण के नए तरीकों को देखा है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर नया क्वेश्चन आ चुका है कि गांव में पानी के संरक्षण के नए तरीके की बात कर रहा है। अब ये पानी के संरक्षण करने की बात जो कह रहा है वो क्या था? कहता है कि वह उस गांव में अपने भाई से मिलने गया था, उसको जल संवर्धन विकास कार्यक्रम, अब यहाँ पे एक नया क्वेश्चन आ चुका है, यहाँ पे कहा गया क्या, कहा गया है कि जल संवर्धन विकास कार्यक्रम जिसे कहते हैं वाटर शेड कहते हैं। इसने कहा कि उसने सुना था कि सरकार इसके लिए सरकार इसके लिए पैसा भी दिया है। उसके भाई के गांव में लोगों ने पेड़ लगाए थे, नलों पर चेक डैम यानी कि छोटे छोटे बांध बनाए गए एवं टंकियां बनाई गई थी। सबको अनवर का ये विचार बड़ा अच्छा लगा और सबने ग्राम पंचायत को इसके बारे में पता लगाने के लिए कहा गया। अब यहाँ पर पानी को इकट्ठा करने के लिए उन्होंने छोटे छोटे डैम को बनाना चालू कर दिया। तो छोटे छोटे जब डैम बनाए जाएंगे तो इससे फ़ायदा ये होगा कि गांव के लोगों को तत्काल स्तर पर और काफ़ी लंबे समय तक के लिए पानी की व्यवस्था पूरी हो जाएगी।
कह रहा है कि ग्राम सभा क्या करती है, तो ऊपर अभी हमने देखा ग्राम सभा के कार्य के बारे में कि वह जो होती है वह स्थानीय स्तर पर समस्याओं का समाधान करती है, वह निर्णय लेती है और जरूरतों को पूरा करती है। कह रहा है कि ग्राम सभा की बैठक में अब तक कौन सी समस्याओं पर चर्चा हो चुकी थी, तो यहाँ पर पानी की चर्चा हो चुकी थी, यहाँ पर सड़क की चर्चा हो चुकी थी। उनके किस तरह के हल को सुझाए गए थे, तो अभी हमने देखा वाटर शेड की जो व्यवस्था थी हमने उसके ऊपर विचार किया, मतलब पानी के संवर्धन कार्यक्रम के ऊपर हमने अभी बात किया। क्या है कि यहाँ पर कहता है कि ग्राम सभा में चर्चा के लिए अगला मुद्दा था गरीबी रेखा से नीचे आने वाले लोगों की सूची पर स्वीकृति। तो हमने यहाँ पर अभी तक तीन मुद्दे पे देखा। पहले हमने बात किया था सड़क के ऊपर, क्योंकि ये जो सड़क थी वह मुख्य सड़क से मिलती थी। दूसरा हमारे पास था जल की सुविधा। जल की सुविधा के लिए यहाँ पर वाटर शेड व्यवस्था का बताया गया। वाटर शेड व्यवस्था के बारे में बताया गया था कि हम इसके माध्यम से पानी को बचा सकते हैं। और तीसरा माध्यम आया था वो था, तीसरा जो मुद्दा था वो था गरीबी। यहाँ पे कह रहा है कि नटवर ने हाल में, नटवर ने हाल ही में एक रंगीन टेलीविज़न खरीदा। उसके बेटे ने एक नई मोटरसाइकिल भी भेजी है। वह गरीबी रेखा से कैसे नीचे हो सकता है? सूरजमल ने अपने पास बैठे आदमी से धीरे से कहा। सरोज ने सुखीबाई से वो कहा, सरोज ने सुखीबाई से कहा, बिरजू का नाम इस सूची में कैसे आ गया? उसके पास तो इतनी जमीन है, इस सूची में तो सिर्फ गरीब लोग को होना चाहिए। ओम प्रकाश एक मजदूर है, उसके पास बिल्कुल जमीन नहीं है, वह मुश्किल से अपना गुजारा चला पाता है, पर उसका नाम इस सूची में नहीं है। सुखी भाई ने सुखी भाई ने कहा, तुम्हें तो पता ही है कि नटवर और बिरजू अमीर चंद के दोस्त थे, अमीर चंद के दोस्त थे। अब अमीर चंद को कौन कुछ कहेगा, अमीर चंद को कौन कुछ बोल कर सकता है या कहेगा। अमीर चंद पहले गांव का जमींदार था और अब भी बहुत सारी जमीनों का वो मालिक भी है। लेकिन हमें ओम प्रकाश का नाम तो सूची में डलवाना ही चाहिए, क्योंकि ओम प्रकाश जो है वो गरीब भी है और मजदूर भी है और उसकी जीवनचर्या जो है काफ़ी अस्त व्यस्त रहती है। इसके लिए इसका नाम सरपंच में जरूर ऐड करना चाहिए। इससे पहले थोड़ा सा ग्राफ आया था, आइए थोड़ा सा देखते हैं। कह रहा है कि ग्राम पंचायत पूरे गांव के हित में निष्पक्ष रूप से काम कर सके, इसमें ग्राम सभा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो यहाँ पर ग्राम सभा की भूमिका के बारे में बताया गया। ग्राम सभा का महत्वपूर्ण काम क्या होता है, तो उसका महत्वपूर्ण काम होता है निष्पक्ष रूप से काम करना। ग्राम सभा की बैठक में ग्राम पंचायत अपनी योजना लोगों के सामने रखती है। ग्राम पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोक भी सकती है, साथ ही पैसों का दुरुपयोग और कोई गलत काम ना हो इसकी निगरानी भी करती है।
इस तरह से ग्राम पंचायत चुने प्रतिनिधियों पर नज़र रखने और लोगों के प्रति अपनी ज़िम्मेदारी और जवाबदेही बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो कहीं ना कहीं हमारे पास जो ग्राम पंचायत होती है, वह लोगों के ऊपर और जो उसमें प्रतिनिधि होते हैं, उनके ऊपर नियंत्रण रखने का भी काम करती है। यहाँ पे कहता है कि सरपंच ने देखा, यहाँ पर फिर नया पॉइंट आ जाता है। कहते हैं सरपंच ने देखा कि लोगों के बीच में खुसुर पुसुर हो रही है। उन्होंने पूछा कि अगर किसी को कुछ कहना है तो कहे। सरोज ने सूरजमल को उकसाने की कोशिश की कि वह नटवर और बिरजू के बारे में पूछे, लेकिन सूरजमल चुपचाप बैठा रहा। अमीर चंद ग्राम सभा में बैठ सब पर निगाह रखे हुए था। सरोज ने उठ कर कहा, ओम प्रकाश का नाम सूची में होना चाहिए। दूसरे लोगों ने भी माना कि ओम प्रकाश का परिवार बहुत गरीब है। सरपंच ने पूछा कि उसका नाम सूची में क्यों नहीं था? जिस व्यक्ति ने गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों का सर्वेक्षण किया था, उसने बताया कि मैं ओम प्रकाश के घर कई बार गया, पर हर बार वह ताला लगा हुआ था। वह शायद कहीं काम, कहीं वो थोड़ा आगे देखते कहीं वो काम ढूँढने के लिए गया हुआ था। सरपंच ने कहा कि ओम प्रकाश की पारिवारिक आय देखी जाएगी और अगर वो सरकार के द्वारा तय की गई राशि का से कम है तो उसका नाम सूची में शामिल किया जाएगा। अब यहाँ पर शामिल किया गया क्या? कहा जा रहा है कि हम यहाँ पर गरीबी रेखा में, यहाँ पर हम गरीबी रेखा में उसी को शामिल करेंगे जिसकी इनकम जिसकी इनकम क्या हो तो कम हो। अब ये कितनी कम होनी चाहिए? तो ये सरकार के निर्धारित रकम से कम होनी चाहिए। सरकार के निर्धारित रकम से कम होनी चाहिए। अब गरीबी रेखा के बारे में कहा जाता है कि जिस व्यक्ति के पास लगभग आठ लाख रुपए, आठ लाख रुपए एक साल में इसके पास यदि इससे कम आता है तो हम उसको गरीबी रेखा के अंदर, गरीबी रेखा के अंदर शामिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात आने वाली है ग्राम पंचायत के बारे में। आइए देखते हैं कि ग्राम पंचायत क्या करती है। लेकिन इससे पहले यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए गए हैं। कह रहा है कि ग्राम सभा में गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों की जो सूची निर्धारित हो रही थी, क्या उसमें कोई गड़बड़ी थी? यदि हाँ तो वह कैसे थी, क्या कैसे हुई? कहता सरोज ने सूरजमल से बोलने के लिए कहा, फिर भी वह चुप क्यों रहा? क्या आपने ऐसी अन्य घटनाएँ देखी है जहाँ लोग अपने लिए ही बोल नहीं पाते? हाँ देखी है मैंने, क्योंकि गाँव में ज़्यादातर जो गरीब लोग होते हैं वो अपनी समस्याओं को कभी भी सामने नहीं रखते, क्योंकि उनको लगता है कि उन्हें समाज के द्वारा दबाया जाएगा, उन्हें कहीं ना कहीं धमकाया जाएगा, इसीलिए वो लोग कभी भी अपने चीज़ों को या अपनी समस्याओं को समाज के सामने रखने से डरते हैं।
आपके अनुसार ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो गरीब होते हैं, अशिक्षित होते हैं, अनपढ़ होते हैं। इंसान को बोलने से कौन कौन सी चीज़ें रोकती है? तो समाज का दबाव रोकता है, समाज का रुतबा रोकता है, समाज के वो लोग रोकते हैं जिनके रोकते हैं जिनके पास ज़्यादा पावर होता है, जिनके पास धन होता है, ऐसे लोगों का इसमें दबाव ज़्यादा मिलता है। आइए देखते हैं आगे क्या कह रहा है। कह रहा है कि ग्राम पंचायत की निगरानी नियमित रूप से बैठक होती है, सॉरी ग्राम पंचायत की नियमित रूप से बैठक होती है। अभी जो नियमित रूप से बैठक होती है इसका मतलब क्या है? तो आपको पता होगा कि एक साल में कम से कम तीन से चार बार इनकी लगातार बैठक होती है। उसका मुख्य काम होता है उसके क्षेत्र में आने वाले गांव का विकास कार्यक्रम लागू करवाना। अब यहाँ पर आता है कि ग्राम पंचायत क्या करती है? तो ग्राम पंचायत का मुख्य काम होता है कि आने वाले क्षेत्रों गांव में, आने वाले क्षेत्र के गांव में विकास कार्यक्रम को लागू करना इसका मेन काम होता है। ग्राम सभा ही पंचायत के काम को स्वीकृति देती है। अब ग्राम पंचायत जो काम करने वाली है उनको जो पावर है वो कौन देगा? तो वो ग्राम सभा देती है। ग्राम सभा पंचायत के काम को स्वीकृति देती है, तभी पंचायत अपना काम पूरा कर पाती है, क्योंकि उसको पैसा तो वही देने वाली है और जब तक पैसा मिलेगा नहीं तब तक वो काम कर पाएगी नहीं। यहाँ पर एक महिला का पिक्चर दिया गया है। ये जो महिला है वो महाराष्ट्र के दो पंच जिन्हें 2005 में अपनी पंचायत में उल्लेखनीय काम करने के लिए निर्मल ग्राम पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये कहा जाता है कि कहीं ना कहीं महिलाओं का पंचायत में मुख्य योगदान देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर ग्राम पंचायत के काम के बारे में दिया गया है कि ग्राम पंचायत के क्या-क्या काम होते हैं। तो इनका काम होता है सड़कों, नालियों, स्कूलों, भवनों, पानी स्रोतों और अन्य पब्लिक प्लेस के उपयोग के भवनों का निर्माण करना और उनका देखरेख करना इनका मुख्य उद्देश्य होता है। इसके साथ साथ कहता है कि स्थानीय कर लगाना, इकट्ठा करना। अब यहाँ पे बात आती है क्या? यहाँ पे बात आती है स्थानीय कर। तो स्थानीय कर किन किन चीज़ों के ऊपर लगाया जाता है? जैसे कि स्थानीय कर जो होता है वो खेती पर लगाया जाता है। यहाँ पर जो शराब की दुकान होती है उनके ऊपर लगाया जाता है। ऐसे जो लोकल चीज़ें होती हैं उनके ऊपर स्थानीय कर लगाने का काम जो होती है वह ग्राम पंचायत करती है। इसके साथ इनका मेन काम होता है गांव के लोगों को रोजगार देना। अब गांव के लोगों को रोजगार देने के लिए आपने नाम सुना होगा मनरेगा के बारे में। तो जो मनरेगा था, मनरेगा को 2005 में लाया गया और इसके माध्यम से 100 दिन का रोजगार इसे फिक्स किया गया ताकि हर व्यक्ति को कम से कम रोजगार का अधिकार मिल सके। अब आपको बताना चाहिए कि ग्राम पंचायत के ये जो काम है इसे भारतीय संविधान के अनुसूची अनुसूची 11 में शामिल किया गया है, 11 में शामिल किया गया है। यहाँ पे कह रहा है कि इसके साथ साथ ग्राम पंचायत की आमदनी के स्रोत, मतलब ग्राम पंचायत को कहाँ कहाँ से इनकम होती है उसके कुछ मुख्य सोर्स के बारे में बताया गया।
पहला जो सोर्स है वह है घरों और बाजारों पर लगाए जाने वाले कर से मिलने वाली राशि, क्योंकि जो ग्राम पंचायत होती है वो वहाँ के आने वाले सभी घरों के ऊपर और बाजार के ऊपर कर लगाती है। विभिन्न सरकारी विभागों के द्वारा चलाई गई योजनाओं की राशि जो जनपद और जिला पंचायत के द्वारा आती है, इनके द्वारा भी इनको कुछ न कुछ पैसा मिलता है। समुदाय के काम के लिए मिलने वाले दान। अब यहाँ पे पता हुआ कि हर गांव या मुखिया को कहीं ना कहीं आसपास के लोगों के द्वारा कुछ पैसा यहाँ के डेवलपमेंट के लिए दिया जाता है, तो ये भी इनके इनकम का एक मेन सोर्स होता है। कह रहा है कि कुछ राज्यों में ग्राम सभाएं काम करवाने के लिए समितियां बनाती है, उदाहरण के लिए निर्माण समिति। अब यहाँ पर जो बात आ रही है समिति, समिति क्या है? तो समिति जो होता है वो गांव के या फिर स्थानीय लोगों के, गांव के लोगों की आ, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए को पूरा करने के लिए बनाई गई सभा होती है, जिसे हम समिति कह सकते हैं। मान लीजिए कि गांव में एक सामुदायिक केंद्र का भवन बनवाना है, तो ये काम निर्माण समिति करेगी। निर्माण समिति का मेन काम होता है समाज के अंदर विभिन्न जगहों पर निर्माण के काम को अंजाम देना। यहाँ पे कह रहा है इसके साथ कि कि इन समितियों में कुछ सदस्य ग्राम सभा के होते हैं और कुछ पंचायत के होते हैं। अब निर्माण समिति के अंदर जो यहाँ पर बताया गया कि इनके अंदर जो मेंबर होंगे वो कौन-कौन से होंगे, तो ग्राम सभा के होंगे और ग्राम पंचायत के देखने को मिल जाएंगे। ये दोनों मिल करके गांव के विकास के लिए काम करते हैं। चलिए देखते हैं कि हरदास ग्राम में पंचायत ने क्या-क्या काम किया है। हरदास गांव की ग्राम सभा ने पानी की समस्या को सुलझाने के लिए जो विकल्प दिए गए थे, क्या वे आपको याद है? तो हाँ याद है, वाटर सेट जो दिया गया था। कहता है कि जब हरदास ग्राम पंचायत की बैठक हुई तो कुछ पंचों ने इस मुद्दे को दोबारा उठाया। इस बैठक में सरपंच, पंच और सचिव उपस्थित थे। तो यहाँ पर जो निर्णय लिए गए सरपंच के द्वारा लिया गया, पंच के द्वारा लिया गया और सचिव के द्वारा लिया गया। आइए देखो कह रहा है क्या यहाँ पे कहता है इसके साथ साथ कि पंचायत के सदस्यों ने पहले यहाँ पर कुआं साफ करवाया, दो हैंडपंप को गहरा करने के लिए विकल्प दिया, पर सोच विचार के बाद ताकि गांव को पानी के बिना ना रहना पड़े, सरपंच ने सुझाव दिया कि पंचायत के पास हैंडपंप की देखरेख के मद में कुछ पैसा है, सो उन्हीं पैसे को इस काम में लगाया जा सकता है। इन सभी पर सदस्य मान गए और सचिव ने उनके निर्णय को रजिस्टर में दर्ज कर लिया। अब यहाँ पर जो सुझाव दिए गए थे वह सुझाव किसके ऊपर थे, तो वो सुझाव था आपका हैंडपंप के ऊपर दिया गया था कि हैंडपंप को ही यहाँ पर रिपेयर किया जाएगा।
इसके बाद सभी सदस्य मिलकर के समस्या के अस्थायी हल पर विचार करने लगे। अस्थायी हल का मतलब होता है कि जिसकी समस्या बार बार लोगों को झेलनी ना पड़े। उनको पता था कि अगली बैठक में ग्राम सभा के सदस्य फिर से प्रश्न पूछेंगे। कुछ पंच पंचों ने शंका ज़ाहिर करते हुए पूछा कि क्या जल संरक्षण से पानी के स्तर में कोई विशेष फ़र्क पड़ेगा? तो यहाँ पर बात आ जाती है क्या जल संरक्षण। अब इसका मतलब क्या होता है? हमारे पास जो प्राकृतिक रूप से वर्षा जल होता है उसको हम कैसे सुरक्षित रख सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पर बात हो रही थी। तो यहाँ पे कह रहा है क्या? यहाँ पे कह रहा है कि अंत में ये निर्णय हुआ कि ग्राम पंचायत खंड विकास अधिकारी से बात करके, ग्राम पंचायत खंड विकास अधिकारी से बात करके इस योजना पर अधिक जानकारी इकट्ठा करेगी कि हम किस प्रकार से, हम यहाँ पर किस प्रकार से जल संरक्षण के ऊपर काम कर सकते हैं और पानी की समस्या को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। अब पंचायत के तीन स्तर कौन कौन से हैं, आइए देखने का काम करते हैं। कह रहा है कि हरदास गाँव की ग्राम सभा पंचायत के बारे में पढ़ने के बाद आपको समझ में आ गया ही होगा कि क्या समझ में आया भाई, आइए देखते हैं। तो यहाँ पे कह रहा है कि पंचायत राज व्यवस्था की एक ऐसी प्रक्रिया है, पंचायत राज व्यवस्था की एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग अपनी सरकार में भाग लेते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत लोकतांत्रिक सरकार का पहला स्तर माना जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक डेमोक्रेटिकल कंट्री के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत लोकतांत्रिक सरकार का पहला स्तर माना जाता है। ग्राम पंचायत ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह होती है क्योंकि ग्राम सभा के लोग ही उसको चुनने का काम करते हैं। तो ग्राम पंचायत ग्राम सभा के प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है। कहता है पंचायती राज व्यवस्था में लोगों की भागीदारी दो और स्तरों पर होती है। पहला यदि बात करते हैं तो ग्राम पंचायत के होता है और दूसरा जो होता है वह स्तर विकास खंड का होता है। इसे जनपद पंचायत या पंचायत समिति के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर जरा ध्यान दीजिएगा आप लोग। सबसे पहले यहाँ पे देखा जाए तो हमारे पास होता है ग्राम सभा होता है, ग्राम सभा होता है। ग्राम सभा से मिलकर के हमारे पास बनता है ग्राम पंचायत बनता है। क्या बनता है? ग्राम पंचायत बनता है। ग्राम पंचायत के बाद यहाँ पर कहा जाता है हमारे पास खंड विकास अधिकारी होता है, जिसे हम कहते हैं क्या, स्तर विकास खंड होता है, स्तर विकास खंड होता है। इसके बाद हमारे पास इसी को हम नाम देते हैं जनपद कहते हैं, जनपद कहते हैं या फिर इसे हम कहते हैं पंचायत समिति के नाम से जानते हैं, पंचायत समिति के नाम से इसे जानते हैं। एक पंचायत समिति में कई ग्राम पंचायत होती है। पंचायत समिति के ऊपर जिला पंचायत या जिला परिषद होता है। अब पंचायत समिति के बाद हमारे पास आ गया क्या, जिला परिषद आ गया। जो जिला परिषद है वह एक डिस्ट्रिक्ट लेवल का काम करता है।
ये तीसरी स्तर की होती है। जिला परिषद एक जिले के स्तर का विकास की योजना बनाती है। यहाँ पर थोड़ा सा हाईलाइट कर लेते हैं इसे ताकि आपको समझने में आसानी हो सके। तो कह रहा है कि जिला परिषद एक जिले के स्तर पर विकास की योजना बनाती है। पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद सभी पंचायत में आवंटित राशि के वितरण की व्यवस्था करती है कि हर पंचायत को कितना पैसा उनके विकास के लिए दिया जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो महिलाएं हैं, ये महिलाएं यहाँ पर पत्थरों को तोड़ने का काम कर रही है। यहाँ पर नाले को सॉरी तालाब को बनाया गया। तो इस प्रकार के जो काम किए गए, इनके लिए जो पैसा आवंटित होता है वो जिला अधिकारी आवंटित करता है, पैसा देने का काम करता है। संविधान में दिए हुए निर्देशों के आधार पर देश के हर राज्य ने पंचायत से जुड़े कानून बनाए हैं, इसीलिए पंचायत संबंधी कानून हर राज्य के कुछ अलग-अलग हो सकते हैं। इनके कुछ विचार यही है कि अपने गांव की व्यवस्था में लोगों की भागीदारी बढ़े और उन्हें अपनी आवाज़ उठाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले। अब यहाँ पर थोड़ा सा हमारे पास लास्ट में एक पॉइंट कहा गया है कि अपनी अध्यापिका से निवेदन करें कि किसी चुने हुए प्रतिनिधि जैसे कि पंच, सरपंच, जनपद, जिला परिषद के सदस्य को कक्षा में आमंत्रित करके उनके काम और जिम्मेदारियों पर बातचीत करें कि वह अपना काम कैसे करते हैं, किस प्रकार से करते हैं, इनके बारे में आप विस्तार से चर्चा करें। तो क्लास आज का हमारा चैप्टर ग्राम पंचायत खत्म होता है। ये कैसा लगा आपको जरूर बताइए और वीडियो को सब्सक्राइब लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तब बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।